आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं Pixelverse के airdrop के बारे में, क्योंकि कल इनका टोकन लॉन्च हो चुका है। प्राइसिंग था दो रुपये बीस पैसे, प्राइस गिर के गया था डेढ़ रुपये पर आज के टाइम पे साढ़े सात रुपये पे ट्रेड हो रहा है। अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ लगभग छः साढ़े छः रुपये अभी भी चल रहा है। तो आपको बताएंगे कितने टोकन आपको यहाँ पे मिलने हैं और कैसे आप इसे विड्रॉ करोगे और क्यों आपको यहाँ पे ज़्यादा टोकन नहीं मिले हैं। बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे डिसअपॉइंटेड हैं, उन्हें यहाँ पे जीरो टोकन मिले हैं। मुझे भी एक आईडी पे जीरो टोकन ही मिला है, एक आईडी पे पाँच हज़ार दो सौ दस मिले हैं। और आपको दोस्तों यहाँ पे उदास होने की ज़रूरत नहीं है। ये जो पाँच हज़ार दो सौ दस टोकन है इसको हम जब भी विड्रॉ करेंगे पूरा का पूरा गिव अवे में हम देने वाले हैं, बट उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलते हैं, बात करते हैं इसके बारे में, कैसे आपको और कितने टोकन मिलने वाले हैं, साथ ही आपके क्वेश्चन के आंसर देंगे, विड्रॉल कैसे करना है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लो, जिससे आपको ऐसे वीडियोस मिलते रहें। हमने पूरा डिटेल वीडियो आपके सामने शेयर किया था, बताया था कि कैसे आपको गेम प्ले करना है, कैसे आपको वहाँ पे लेवल अपग्रेड करना है, कैसे आपको फाइट करना है, कैसे आपको डैशबोर्ड में अकाउंट बनाना है। बहुत सारे लोगों ने इन टास्क को अवॉइड किया, सिर्फ जो है कॉम्बो कार्ड कलेक्ट करते रहे और यहाँ पे कॉइन कलेक्ट करते रहे और उसके बदले कुछ भी यहाँ पे नहीं मिला है, जीरो टोकन यहाँ पे मिले हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले टोकन का क्राइटेरिया इन्होंने क्या रखा है, फिर आपको विड्रॉल प्रोसेस और आपके क्वेश्चन के आंसर बताएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखो, मैंने ये पूरा डिटेल वीडियो दो हफ्ते पहले बनाया था, अगर आप नहीं देखे हो तो जाके देखना। मैंने कई बार टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे भी आपको अपडेट किया था कि ऐसा करना है, गेम प्ले करना है, लेवल अपग्रेड करना है, तभी आपको बड़ा एयर ड्रॉप मिलेगा। और जिन्होंने किया उन्हें यहाँ पे अच्छा खासा एयर ड्रॉप मिला है। यहाँ पे अगर हम बात करें अभी प्राइसिंग की, तो देखो छह रुपये सैंतीस पैसे चल रहा है, लगभग यहाँ पे सात साढ़े सात रुपए के ऊपर भी प्राइस गया है, जो कि अच्छा प्राइस है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखोगे तो इनका क्राइटेरिया बहुत ही सिंपल था। यहाँ पे आपको कॉइन बैलेंस कलेक्ट करने पे कोई रिवॉर्ड नहीं था, कॉम्बो कार्ड कलेक्ट करने में कोई रिवॉर्ड नहीं मिला, रेफर करने में कोई रिवॉर्ड नहीं मिला और ना ही आपके डेली यहाँ पे टास्क करने पे कोई रिवॉर्ड मिला। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे गेम प्ले करने पे और गेम पे लेवल अपग्रेड करने पे ही रिवॉर्ड मिला है, जो हमने आपको बताया था। बहुत सारे लोगों ने अर्न किया, बहुत सारे लोग रह गए। तो यहाँ पे लेवल वन पे अगर आप थे गेम प्ले पे तो कॉमन एनएफटी मिला है। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि एनएफटी क्या है, क्या हम इसे बेच सकते हैं या सिर्फ कॉइन ही बेच पाएंगे। तो देखो एनएफटी होते हैं नॉन फंजिबल टोकन, जो कि एक आर्ट के फॉर्म में, एक इमेज के फॉर्म में होते हैं। उसकी रेयरिटी होती है, मतलब उसकी अलग अलग इंपॉर्टेंस होती है। अगर उसमें ज़्यादा अच्छी इंपॉर्टेंस है, ज़्यादा मतलब वैल्यूएबल है तो उसकी प्राइस ज़्यादा होगी, कम है तो उसकी कम होगी। तो यहाँ पे एनएफटी को भी बहुत सारे लोग बोल रहे हैं क्या हम इसे सेल कर पाएंगे, तो एनएफटी को अभी सेल नहीं कर पाओगे। जब इनका पिक्सल चेन लॉन्च होगा उस समय आप उसे भी सेल कर पाओगे, पर हाँ रिवॉर्ड उसी को मिलेगा जिसकी एनएफटी ज़्यादा अच्छी होगी। और यहाँ पे दिख भी रहा है, तो देखो लेवल वन से लेकर लेवल फोर तक को जीरो यहाँ पे टोकन मिले हैं, क्योंकि उन्हें कॉमन और अनकॉमन एनएफटी मिली है। और ये सबसे गलत बात है भाई, आखिर इन्होंने भी तो मेहनत करी है, तो कुछ ना कुछ तो एयर ड्रॉप इनको देना था, जो कि टीम ने यहाँ पे नहीं किया, जो कि बहुत ही गलत बात है टीम की। पाँच से लेकर सात तक यहाँ पे दोस्तों 230 मिले हैं, रेयर एनएफटी मिली है, एपिक एनएफटी मिली है तो 690 कॉइन और लेजेंडरी मिली है तो 5210। इन लोगों को ही सबसे ज़्यादा यहाँ पे मजे आने वाले हैं। तो ये है क्राइटेरिया, बट इसमें भी एक ट्विस्ट है इनकी तरफ से जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखो इसमें ट्विस्ट क्या है, टेन परसेंट टोकन अभी आपको मिले हैं, मतलब ये जितने भी आपको टोकन मिले हैं ना ये सिर्फ टेन परसेंट है, नाइन्टी परसेंट कॉइन तो मिले ही नहीं है। मतलब आपका अगर आपने पाँच हज़ार दो सौ दस टोकन अर्न किए तो एक्चुअल में आपने बावन हज़ार दो सौ दस टोकन अर्न किए हैं, और यहाँ पे छः हज़ार नौ सौ, यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ, पर ये अभी आपको सिर्फ टेन परसेंट मिले हैं, ठीक है। तो अभी आपको नाइन्टी परसेंट कैसे मिलेगा उसके बारे में इन्होंने बताया है। और ये विड्रॉल कब होंगे, इसे क्लेम कब करोगे, पच्चीस जुलाई को उसमें टाइमर चल रहा है। आप अभी अगर आप देखोगे तो ऐप भी नहीं चल रहा है, मेरे भी ऐप में कुछ भी नहीं दिखा रहा है, मैंने जबकि अच्छा लेवल अर्न किया है फिर भी यहाँ पे ऐप में कुछ भी चल रहा है। तो ऐप में अभी वर्क चल रहा है इसके कारण से नहीं देख पा रहे हो, पर यहाँ पे टेन परसेंट जो है कॉइन आपको यहाँ पे मिले हैं। बाकी नाइन्टी परसेंट जो टोकन है वो आपको यहाँ पे धीरे धीरे करके मिलेंगे। पर हाँ, यहाँ पे इन्होंने ये लिखा है कि अगर आप ये डिसाइड करते हो कि पच्चीस तारीख को पूरा का पूरा टेन परसेंट आपको विड्रॉ करना है तो ये नाइन्टी परसेंट आपको नहीं मिलेगा। दूसरा यहाँ पे इन्होंने बोला है कि ट्वेंटी परसेंट कैसे मिलेगा। देखो टेन परसेंट तो मिल गया, twenty percent of the PixFi supply will be rewarded to user in order to bootstrap the incentivize the use of pixel chain. जब आप पिक्सल चेन इनका लॉन्च होगा उस समय जब आप पिक्सल चेन को यूज़ करोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट और मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे जैसे आप यहाँ पे यूज़ करते जाओगे इनके इकोसिस्टम को तब आपको यहाँ पे रिवॉर्ड मिलेगा। तो ये इनका कहना है और यही ओवरऑल यहाँ पे अपडेट है। अभी आपको इसे विड्रॉल कैसे करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो देखो अगर आपको कॉमन अनकॉमन मिला है तो आपका टाइम वेस्ट हुआ है, आपके साथ में गलत हुआ है ये मैं भी मानता हूँ। पर अगर आपने सही ढंग से टास्क किए हैं, गेम प्ले करके लेवल अपग्रेड किया है तो डेफिनेटली आपने दो सौ तीस, छः सौ नब्बे, पाँच सौ, पाँच हज़ार दो सौ दस कॉइन अर्न किए होंगे। और पाँच हज़ार दो सौ दस कॉइन अगर आप अर्न किए हो, प्राइस चल रहा है सात रुपये, तो भी दोस्तों यहाँ पे पैंतीस हज़ार से ज़्यादा आप यहाँ पे विड्रॉल करोगे, वो भी फर्स्ट टाइम पे। तो पैंतीस हज़ार मुझे लगता है यार अच्छा डिसेंट अमाउंट होता है। आप विड्रॉ करके और साइड हो जाना, दूसरे टैप टू अर्न पे ध्यान देना। आपको यहाँ पे नाइन्टी परसेंट वेट करने का जरूरत नहीं है क्योंकि प्राइस गिर जाएगा और फिर आपको बड़ा रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। और हाँ, यहाँ पे डैशबोर्ड पे भी रिवॉर्ड मिला है। तो ये देखो मेरा डैशबोर्ड है जहाँ पे मैंने काफ़ी अच्छे, मतलब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मेरा रेफरल भी काफ़ी अच्छा है, फिफ्टी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड यहाँ पे कॉइन दिख रहे हैं, पर अभी जीरो पिक्स दिख रहा है, ये भी यहाँ पे मेंटेनेंस पे चल रहा है जिसके कारण नहीं दिख रहा है। यहाँ पे मुझे रेयर एनएफटी मिली है जिसके एवज में दो सौ टोकन मिले हैं। अब देखो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि विड्रॉल करने के टाइम पे यहाँ का एड्रेस डैशबोर्ड का और गेम का एड्रेस सेम होना चाहिए क्या? तो यस, वहाँ पे सेम होना चाहिए। कौन सा एड्रेस डालना है वो मैं आपको यहाँ पे गेम के स्क्रीन पे ले जाके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों अब हम चलते हैं क्लेम प्रोसेस की ओर और बताते हैं कैसे क्लेम होगा। हालांकि ये पच्चीस जुलाई को होने वाला है, अभी नहीं है, इसमें टाइमर यहाँ पे चल रहा है। ये मेरा दूसरा अकाउंट है, यहाँ पे देख सकते हो मैं भी लेवल वन पे था, यहाँ पे मैंने गेम प्ले नहीं किया, पहले वाले में किया, पर यहाँ पे मैंने कॉइन काफ़ी अर्न किए थे और देखो डेली लिमिट भी अच्छी खासी थी, बट इसके वजह में भी मुझे कुछ भी नहीं मिला, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। बाकी यहाँ पे देखो ऑप्शन दिख रहा है Pixfi is here, get your token, इस पर क्लेम पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एनएफटी अवतार आपको दिखेगा, कौन सी एनएफटी है, common, uncommon, rare, epic, legendary यहाँ पे लिखा आएगा। अगर वो लिखा आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे स्लाइड करना है। नेक्स्ट पे आपको यहाँ पे पिक्सफाई टोकन दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे क्लेम में देख रहे हो वन फोर्टी सिक्स आवर दिखाई दे रहा है और यहाँ पे डे में दिख रहा है। तो एनएफटी का यहाँ पे सिक्स डेज टू our के आसपास दिख रहा है, मतलब वही पच्चीस जुलाई के आसपास विड्रॉल होगा। तो इसको आप विड्रॉल कर पाओगे बहुत इजीली, पर एनएफटी अभी नहीं होगा, जब पिक्सल चेन आएगा तब होगा, उसको भी सेल कर पाओगे अगर आपके पास अच्छी एनएफटी है। बाकी कॉइन को आप वहाँ पे अभी के अभी अगर आप टेन परसेंट निकालते हो तो आपको नाइन्टी परसेंट नहीं मिलेगा। अगर आपके पास पाँच हज़ार दो सौ दस कॉइन है तो मैं कहूँगा सेल कर दो और पैंतीस हज़ार लेके बाहर हो जाओ। बाद में मिलता है या नहीं मिलता कोई भरोसा नहीं है, प्राइस डंप भी हो सकता है। तो ये आपको यहाँ पे करना है। अब यहाँ पे विड्रॉल कैसे होगा, जब विड्रॉल होगा उस समय भी एक छोटा वीडियो बना दूंगा, बट यहाँ पे देखो आपको ऊपर की ओर वॉलेट दिख रहा है। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक टिप देना चाहूंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है ना कि आपको Bybit का यहाँ पे वॉलेट एड्रेस सेलेक्ट करना है। जैसे मेरा ऑलरेडी Bybit सेलेक्टेड है और यहाँ पे आपको क्लियर क्लिक करके यहाँ पे इस पे जाना है और ई आर सी ट्वेंटी का मतलब उनके ही पिक्स फाइव टोकन जाओगे डिपॉजिट में, पिक्स फाइव टोकन का एड्रेस लाके यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। तभी आप यहाँ पे इसे विड्रॉ कर पाओगे। पर छोटा अमाउंट करके देखना कि विड्रॉल हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि इनकी टीम के द्वारा जो है कहा जा रहा है कि आप मेटामास्क में विड्रॉल करो, वेब थ्री वॉलेट में, जैसे कि OKX वॉलेट हो गया, Bybit का वेब थ्री वॉलेट हो गया, वहाँ पे विड्रॉल करो। तो वहाँ पे अगर आप विड्रॉल करोगे तो आपको गैस फी लगेगी इथीरियम में, जो कि ज़्यादा हो सकती है, पाँच दस डॉलर भी आपको देने पड़ सकते हैं। और अगर आपके पास वो नहीं है तो आपका पैसा स्टक हो जाएगा, आप वहां पे डिपॉजिट नहीं कर पाओगे EXCHANGE पे और ना ही सेल कर पाओगे। तो ये आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट है करना है। और अगर यहाँ पे देखो Bybit में हो जाता है तो यहाँ पे भी डैशबोर्ड में भी Bybit में जाके आपको यहाँ पे विड्रॉल कर लेना है। विड्रॉल होने के बाद में आपको वहाँ पे उसे सेल करना है। अगर आप सेल करना चाहते हो, होल्ड करना चाहते हो तो होल्ड करो। बाकी सेल करने के बाद में आपको पास में आएगा यूएसडीटी, और यूएसडीटी अगर आपके पास आ गया तो आपको उसे आईएनआर में कन्वर्ट करने के लिए पीयर टू पीयर यानी कि पी टू पी सेल का ऑप्शन यूज करना पड़ेगा, जिसके बारे में हम वीडियो बना देंगे। आप लोग दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपको कौन सी एनएफटी और कितने कॉइन यहाँ पे मिले हैं और क्या आप उसे सेल कर रहे हो या होल्ड करोगे नाइन्टी परसेंट के लिए। मेरा मानना यह है कि अगर आपको पाँच हज़ार दो सौ दस कॉइन मिले हैं, पहले लेवल पे जाके सेल मार दो, पैंतीस हज़ार लो और बाहर हो जाओ। पर मेरे हिसाब से जब आप सेल करने जाओगे प्राइस डंप जरूर करेगा, हो सकता है तीन रुपये चार रुपये भी आ जाए, पर फिर भी जो भी अच्छा प्राइस मिले आप सेल करके प्रॉफिट बुक करके बाहर हो जाना। पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो यहाँ पे काफी लोगों ने पूछा है, उसका आंसर देते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है दोस्तों, brother I was on level two when Pix five coin was launch, so can I increase my level till twenty five July. तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि क्या हम लेवल फोर पे हैं उसको दस लेवल तक कर दें, पच्चीस जुलाई को जब हमें एनएफटी मिलेगा तो क्या हमें यहाँ पे पाँच हज़ार दो सौ दस कॉइन मिलेंगे? तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है, क्योंकि अठारह जुलाई को यहाँ पे इनका स्नैपशॉट हो चुका है और उसके अकॉर्डिंग ही अब आपको टोकन मिल चुके हैं। अब यहाँ पे कुछ भी करोगे नहीं होगा। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि क्या ये Bybit का वेब थ्री वॉलेट यूज कर सकते हैं? तो बिल्कुल आप यूज कर सकते हो, दोनों में आप कर सकते हो, बट वहां पे अगर आप विड्रॉ करोगे तो आपको गैस फी लगेगी इथीरियम में। अगर आपके पास वो है तो विड्रॉल कर लो, पर पहले ट्राई करना Bybit में यहाँ पे विड्रॉल करने का। अगर डायरेक्टली हो जाता है तो फिर वहां पे आपको गैस फी की जरूरत नहीं पड़ेगी। तीसरा क्वेश्चन है, क्या अभी लेवल बढ़ाने से टोकन मिलेगा? तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, जो हो गया हो गया, अभी आपको यहाँ पे दिमाग नहीं लगाना है।
नेक्स्ट है दोस्तों, will we get more token on this और this is final, how to claim it and get cash in our bank account. तो ये पूछ रहे हैं कि क्या इन्हें और भी टोकन मिलेंगे या बस इतना ही है। तो देखो दस परसेंट टोकन मिला है ये अभी, नाइन्टी परसेंट अभी भी बाकी है, पर अगर आप ये टेन परसेंट विड्रॉल कर लोगे नाइन्टी परसेंट आपको नहीं मिलेगा, इसलिए विड्रॉल मत करना अगर आपको नाइन्टी परसेंट चाहिए। पर मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको ज़्यादा मिला है विड्रॉल करके प्रॉफिट लो और बाहर हो जाओ। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या मुझे अनकॉमन एनएफटी मिला है, जीरो टोकन क्या मैं फ्यूचर में मिल सकता है आगे? तो देखो आपको जो भी अभी मिला है आने वाले टाइम में क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा उसकी कोई जानकारी नहीं है, पर अनकॉमन मिला है मतलब अभी आपको जीरो टोकन मिले, ये तो कंफर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which wallet should we connect both in Pixelverse और पिक्सल टैप। तो उसका आंसर है यहाँ पे देखो, पहला तो Bybit का वॉलेट कनेक्ट करके देखना, Bybit का पिक्सल टैप का Pixelverse का जो टोकन का जो कॉइन का जो एड्रेस है ना, वहाँ पे जाके डिपॉजिट में आपको मिलेगा ई आर सी ट्वेंटी का, वो कनेक्ट करके देखना। अगर विड्रॉल हो जाए तो वहीं पे कर लेना, नहीं तो मेटामास्क या फिर जो भी वेब थ्री वॉलेट है जो भी इन्होंने दिया है उसको आपको यहाँ पे डालना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what can be the price of N F T token as per level. तो देखो अभी एन एफ टी का प्राइस डिसाइडेड नहीं है, जब ये लॉन्च हो जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग आपके रेयरिटी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे एन एफ टी का प्राइस मिलेगा, पर पिक्सल चेन लॉन्च होने के बाद में अभी इसका कोई प्राइस डिसाइडेड नहीं है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो काफी लोगों ने पूछे हैं। तो यहाँ पे देखो आपको लेवल अपग्रेड करने से अब कुछ नहीं मिलने वाला है, ना ही आपको यहाँ पे आप कुछ भी टास्क करोगे तो आपको मिलेगा, बट 90% टोकन आपको धीरे धीरे मिलेंगे। 10% अगर आप विड्रॉ कर लोगे तो वो भी नहीं मिलेगा। और आपको अगर कॉमन अनकॉमन एनएफटी मिली है तो हो सकता है आने वाले टाइम में आपको कुछ रिवॉर्ड मिले, पर अभी यहाँ पे कुछ भी डिसाइडेड नहीं है। तो यही दोस्तों पूरी अपडेट, आई होप आपको अपडेट अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.